नमस्कार दोस्तों, फाइनली जाकर जो नए सीबीआई के चीफ होंगे, मतलब सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन के अंदर जो टॉप मोस्ट पोस्ट होती है डायरेक्टर की, उनका चयन कर लिया गया है। यहां पर आप देख सकते हो former Maharashtra DGP subodh kumar jaiswal appointed CBI director. लेकिन पिछले दो दिनों से यहां पर काफी ज्यादा डिस्कशन हो रहा था, चर्चा हो रही थी कि ये हो क्या रहा है, क्योंकि आपने देखा होगा पहली बार चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया के द्वारा यहां पर एक रूल के बारे में बताया गया और ये रूल रिलेट करता है 2006 के सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट में, जो आपने सुना होगा प्रकाश सिंह का जो केस था पूरा, तो पुलिस का रिफॉर्म वगैरह को लेकर वो पूरा केस था, लेकिन वो उसमें उसके अंदर एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज बोली गई थी जिसको लेकर चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया ने कहा कि ये रूल लागू होना चाहिए, जिसकी वजह से जो सेंट्रल गवर्नमेंट की चॉइस थी, मतलब एक तरह से प्राइम मिनिस्टर की चॉइस आप कह सकते हो, क्योंकि आपको यह समझना है कि जो प्राइम मिनिस्टर हैं वो इस कमेटी के अंदर होते हैं, तो उनकी जो चॉइस थी उसको यहां पर एक साइडलाइन करना पड़ गया और फाइनली जाकर यहां पर जो subodh kumar jaiswal हैं उनको डायरेक्टर बना दिया गया है। और ये आप देख पाओगे after CJI Ramana cites rule of law Rakesh Asthana and YC Modi out of CBI chief race. तो इसी को लेकर पूरा चर्चा चल रही थी, तो हम डिटेल से जानेंगे कि एग्जैक्टली है क्या, चल क्या रहा है यहां पर, कौन से रूल की हम बात कर रहे हैं, तो बहुत कुछ आज आपको जानने को मिलेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगर आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं तो इसके बारे में सारी जानकारी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहां से आप हमारे ऐप को भी डाउनलोड कर सकते हैं। एग्जैक्टली यहां पर क्या हुआ है, जैसा कि मैंने आपको पहले ही बता दिया, जो आईपीएस ऑफिसर हैं subodh kumar jaiswal, और वो इस समय अगर आप देखोगे तो CISF, that is central industrial security force, उनके चीफ हैं, उनको ये हेड कर रहे हैं, उनको अब यहां पर नया डायरेक्टर बना दिया गया है सीबीआई का, क्योंकि आपको पता होना चाहिए फरवरी से जो डायरेक्टर का पद है वो आपका खाली चल रहा था, कोई भी डायरेक्टर के पद पर नहीं था, इंटरिम चीफ बने हुए थे लेकिन फुल टाइम जो डायरेक्टर हैं वो सीबीआई के अंदर नहीं थे। अब ये जो सिलेक्शन प्रोसेस है देखिएगा, हाई पावर्ड कमेटी के द्वारा होती है, जिसके अंदर प्राइम मिनिस्टर होते हैं, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया होते हैं और जो लीडर ऑफ अपोजिशन है, और ऑब्वियसली बात है इस समय लीडर ऑफ अपोजिशन का दर्जा किसी को नहीं मिला हुआ है, तो जो सिंगल लार्जेस्ट पार्टी है उनके जो लीडर हैं अधीर रंजन चौधरी, वो इसके अंदर आपके थे। तो इन तीनों के द्वारा मिलकर डिसाइड किया जाता है कि कौन सीबीआई का डायरेक्टर होगा। अब हम आते हैं कि ये जो प्रेजेंट में अभी सिलेक्शन हुआ है उसका प्रोसेस कैसा था। देखो यहां पर सबसे पहले देखा गया 1984 से लेकर 1987 के बैचेस में कौन-कौन नाम है, तो इसके अंदर 109, 109 नामों को यहां पर निकाला गया और उसमें से क्या किया गया, 10 नाम शॉर्टलिस्ट किए गए। और ये जो 10 नाम शॉर्टलिस्ट किए गए थे डीओपीटी के द्वारा, that is department of personnel and training, और ये जो डिपार्टमेंट है याद रखिएगा ये डायरेक्टली आता है प्राइम मिनिस्टर्स ऑफिस के अंदर में, ठीक है, तो पीएमओ के अंडर में आता है। उन्होंने 10 नाम को शॉर्टलिस्ट किया, किसके लिए, हाई पावर्ड कमेटी के लिए। ये जो कमेटी हमने बात किया ये इसको डिस्कशन करके नाम ले। फिर इस कमेटी ने क्या किया, फाइनली जाकर छह नाम इस कमेटी को दिए गए, मतलब डीओपीटी ने फर्दर इसको कम कर दिया और छह नाम जो है इस कमेटी को यहां पर दे दिए। और इस छह नाम में अगर आप देखोगे तो जो दो सबसे बड़े नाम बार-बार सामने आ रहा था और लग रहा था कि इन्हीं को अपॉइंट कर दिया जाएगा, एक है राकेश अस्थाना और दूसरे हैं वाईसी मोदी। अब ये ऐसा बताया जा रहा था कि सेंट्रल गवर्नमेंट की चॉइस थी। इनफैक्ट मैं आपको बता दूं वाईसी मोदी जो हैं वो आपका इसी मंथ उनका टेन्योर खत्म होने वाला है और वो इस समय नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी के चीफ हैं, लेकिन उनका टेन्योर जो है वो इसी महीने खत्म होने वाला था। इसके साथ साथ जो अस्थाना है, राकेश अस्थाना, वो बीएसएफ को लीड कर रहे हैं और वो जुलाई के महीने में रिटायर कर दिए जाते। और यूजुअली ऐसा बताया जाता है कि जो प्रेजेंट में गवर्नमेंट है उनके एक तरह से ट्रस्टेड माने जाते थे। और देखो कितना भी आप कह लो, सीबीआई को लेकर हमेशा जो गवर्नमेंट पावर में होती है वो ज्यादातर चाहती है कि हमारे फेवरेबल में रहे। आप पिछला जितना भी इतिहास है वो निकाल के आप देख सकते हो, मुझे इसमें कुछ भी बताने की जरूरत नहीं है, चाहे कोई भी पार्टी रही हो सेंटर में, हमेशा उनका यही तर्क होता है कि उनके फेवर में ही कोई ऐसा चीफ बने। लेकिन यहां पर ये जो दो नाम है राकेश अस्थाना और वाईसी मोदी, इनका नाम यहां पर हटाना पड़ा क्योंकि चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया ने यहां पर कुछ गाइडलाइंस के बारे में बताया। उन्होंने कहा कि 2006 का जो लैंडमार्क जजमेंट था Prakash Singh judgement, police reform के ऊपर था। वैसे तो इसके अंदर बहुत सारी चीजें बोली गई थी, लेकिन उसमें एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज बोला गया था और वो ये था, किसी भी ऑफिसर को, ध्यान से सुनिएगा, किसी भी ऑफिसर को फर्दर अपॉइंटमेंट नहीं करना चाहिए अगर उसका टेन्योर 6 महीने से कम बचा है। आया समझ में? मतलब कि अब आपको यह समझना है कि ये जो पद होता है ना सीबीआई का, इसमें 2 साल का टेन्योर होता है। तो अभी जैसे मैंने आपको ऑलरेडी बताया, वाईसी मोदी का जो पद है वो क्या है, इसी महीने समाप्त हो जाता, और अस्थाना का पद जो है वो आपका जुलाई के महीने में, मतलब कि 2 महीने में समाप्त हो जाता। तो इनके पास 6 महीने से कम का टेन्योर बचा था अपने कार्यकाल के अंदर। तो इस तरह का जो सिचुएशन होता है उनको फर्दर अपॉइंटमेंट नहीं करना चाहिए, ऐसा प्रकाश सिंह जजमेंट के द्वारा बोला गया था। और इसी को लेकर जो चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया हैं उन्होंने ये कहा कि इस पर्टिकुलर रूल को हमें लाना चाहिए और इसको कॉम्प्लाई करना चाहिए। और इसको लेकर प्राइम मिनिस्टर ने भी सहमति जताई कि ठीक है, अगर यहां पर चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया का कहना है कि इस तरह का रूल होना चाहिए तो हमें इसको मान लेना चाहिए। तो उन दोनों का नाम अब चला गया। फाइनली जाकर 3 नाम यहां पर सामने बसते हैं। 3 नाम कौन से हैं? सीआईएसएफ के चीफ हैं subodh jaiswal, जिनको ऑलरेडी अपॉइंट कर दिया गया है, के आर चंद्रा और वीएसके कौमुदी, सॉरी वीएसके कौमुदी, ठीक है। और यहां पर आप देख सकते हो, इंटरेस्टिंगली एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज मैं बताता हूं, जो 109 ऑफिसर्स के नाम लाए गए थे ना, उसमें से जितने भी नाम अगर आप देखोगे तो सभी के सभी के 6 महीने से कम बचे थे, बजाय इन 3 के। ये जो 3 नाम आप देख रहे हो, इन्हीं 3 का ऐसा नाम था जिनका पद जो है वो 6 महीने से ज्यादा का बचा हुआ था। तो ऑटोमेटिक सी बात है कि ये 3 नाम फाइनली जाकर बसते हैं। और इसके अंदर भी आप देखोगे तो जो जायसवाल हैं जिनको अभी अपॉइंट किया गया है वो सीनियर मोस्ट पोस्ट पर थे, और ऐसा बताया जा रहा था कि इन्हीं को अब चुन लिया जाएगा क्योंकि ये भी अगेन सेंट्रल गवर्नमेंट के थोड़े से करीबी बताए जाते हैं, जैसे कि रॉ वगैरह में अगर आप देखोगे तो उसमें उन्होंने काम किया है, तो इसके अलावा एक तर्क ये भी आ रहा था कि हो सकता है कि शायद इनको ना किया जाए क्योंकि इनको सीबीआई का कोई एक्सपीरियंस नहीं है। यहां पर जो कौमुदी हैं, वीएसके कौमुदी, उनके पास एक्सपीरियंस है सीबीआई का, लेकिन इनके पास नहीं है। लेकिन ऐसा कोई रूल नहीं है कि अगर आपके पास सीबीआई का एक्सपीरियंस ना हो तो आपको अपॉइंट नहीं किया जा सकता, ऐसा कोई रूल नहीं है। पिछले बार भी अगर आप दो अपॉइंटमेंट देखोगे तो वहां पर जो है अपॉइंट किया जा चुका है। तो फाइनली आई होप कि आपको समझ में आ गया होगा कि ये जो सुबोध जायसवाल हैं उनका नाम यहां पर जो है फाइनल जाकर सेलेक्ट किया गया है। लेकिन यहां पर एक, एक सोचने वाली बात यह है कि इसका इंप्लीकेशन क्या होगा, इसका इंप्लीकेशन क्या होगा। तो देखिए, जो चीफ होते हैं सीबीआई, आईबी या फिर रॉ के, सभी के जो टेन्योर है वो आप देखोगे तो दो साल का जो है वो टेन्योर होता है, फिक्स टेन्योर होता है। तो अब यहां पर सुबोध जायसवाल का दो साल का टेन्योर होगा, भले ही वो रिटायर हो जाते, वो भी रिटायर हो जाते बहुत ही जल्द इसी साल के एंड में, लेकिन ना दो साल का होगा। लेकिन पहली बार ऐसा हुआ है कि ये जो छह महीने का कंडीशन है वो लगाया गया, पहले कभी नहीं लगाया गया था। तो एक तरह से जो CJI है Ramana प्रेजेंट में, उन्होंने यहां पर एक नया प्रेसिडेंट सेट कर दिया है। आगे आने वाले समय में अब इसको हमेशा फॉलो किया जाएगा, क्योंकि जाहिर सी बात है एक बार कोई चीज फॉलो हो गई तो वो आगे भी अब फॉलो करना ही पड़ेगा। लेकिन यहां पर एक और चीज मैं आपको बताता हूं, जो अपोजिशन पार्टी अधीर रंजन चौधरी हैं वो भी इस पैनल के अंदर थे, उनके द्वारा डिसेंट आया, उन्होंने इस पूरे प्रोसेस को लेकर सवाल उठाया। बेसिकली मैंने आपको बताया था कि 109 नाम जो है वो एक पहले लाया गया था, लेकिन ये जो 109 नाम है वो डीओपीटी के द्वारा जो है आपका शॉर्टलिस्ट कर दिया गया था, उसमें से हटाकर फाइनली जो चौधरी हैं अधीर रंजन चौधरी, उनका कहना है कि हमें सिर्फ 16 नाम यहां पर दिया गया है जो कि गलत है। ये जो 109 नाम में से रिस्पॉन्सिबिलिटी है हटाने की वो इस कमेटी के पास होनी चाहिए, हाई पावर्ड कमेटी के पास, लेकिन डीओपीटी ने इसको खुद ही से उसमें हटा दिया और कुछ ही नाम हमारे पास रखे, ये गलत है। इसलिए अधीर रंजन चौधरी चाहते थे कि ये जो मीटिंग है इसको फर्दर डिले किया जाए, लेकिन सरकार का कहना था कि ऑलरेडी ये मीटिंग चार महीने डिले से चल रही है, क्योंकि आप देखो मैंने आपको बताया कि फरवरी से कोई भी डायरेक्टर के पद पर नहीं था। ऋषि कुमार शुक्ला ये आपके रिटायर हो गए थे, उसके बाद कोई भी डायरेक्टर के पद पर नहीं था, इंटरिम चीफ बने हुए थे प्रवीण सिन्हा, लेकिन फाइनली जाकर ये मीटिंग हुआ और जो आपका सुबोध जायसवाल हैं उनको अपॉइंट कर दिया गया है। इनके बारे में अगर मैं आपको बताऊं तो ये कई सारे हाई जो केसेस होते हैं उनसे रिलेटेड हैं। तेलगी स्कैम हो गया जो स्टैम्प पेपर वाला स्कैम था, छब्बीस ग्यारह मुंबई अटैक के अंदर भी ये शामिल थे उसको फाइट करने के लिए। इसके अलावा आप देखोगे तो डायरेक्टर जनरल के पद पर बने हुए थे। पिछले साल क्या था कि ये महाराष्ट्र से सेंट्रल गवर्नमेंट में आ गए थे, ठीक है, शिफ्ट होते रहते हैं, आपको पता ही है। तो महाराष्ट्र के अंदर आप देखो तो सबसे टॉप मोस्ट पोस्ट, किसी भी राज्य के अंदर जो पुलिस का सबसे टॉप पद होता है डायरेक्टर जनरल जो है वो उस पद पर बने हुए थे। लेकिन इनका डिफरेंसेस भी देखने को मिल रहा था। जो शिवसेना गवर्नमेंट है इस समय वहां पर महाराष्ट्र में, उनके साथ ट्रांसफर पॉलिसी वगैरह को लेकर कुछ प्रॉब्लम चल रही थी। Mumbai anti terrorist terrorism squad के अंदर भी ये सर्व कर चुके हैं, एसआईटी के अंदर भी थे, स्टेट रिजर्व पुलिस फोर्स के अंदर भी ये थे। इनफैक्ट जो प्राइम मिनिस्टर को सिक्योरिटी दी जाती है एसपीजी की, उसके अंदर भी आपको इनका रोल देखने को मिलेगा। तो लेट्स सी कि अब किस तरह से ये पूरा जो डायरेक्टर का पद है, क्या ये फर्दर कंट्रोवर्सी में रहते हैं, नहीं रहते हैं, क्योंकि सीबीआई का जो डायरेक्टर का पद है वो अक्सर कंट्रोवर्सी में ही रहा है पिछले कुछ सालों से। सुप्रीम कोर्ट के भी कुछ बयान आए हैं, जो पैरट वगैरह है, इस तरह का शब्द दिया गया है। लेट्स सी कि यहां पर किस तरह का प्रेसिडेंट सेट किया जाता है नए डायरेक्टर के द्वारा। बट आई होप कि इस वीडियो के माध्यम से आपको सब कुछ जानने को मिल गया होगा। जाने से पहले एक बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन लेकर आया हूं, आपको बताना है कि इन चार में से कौन सा स्टेटमेंट गलत है, कौन सा स्टेटमेंट गलत है regarding central bureau of investigation. इसका जो राइट आंसर है दोस्तों आपको पता ही है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो आपको मिलेगा ही, अगर आप वहां पर नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से भी ले सकते हैं इसका राइट आंसर। मैं कई सारे एमसीक्यूज यहां पर डालता रहता हूं स्टोरीज के फॉर्म में, आप जाकर प्ले कर सकते हो। बाकी आप मुझसे सोशल मीडिया पर जुड़ना चाहते हैं, पीडीएफ चाहिए तो यहां पर भी जुड़ सकते हैं। अगर आप मुझसे इकोनॉमी पढ़ना चाहते हैं, कोई भी कोर्स चाहते हैं, तो जैसा मैंने बताया डिस्क्रिप्शन में आपको इसकी जानकारी मिल जाएगी। आई होप कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.